रसीद को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। रसीद को इंग्लिश में receipt कहा जाता है, receipt. ध्यान रखिएगा, इसमें पी साइलेंट होता है, पी नहीं बोला जाता है, इसको हम receipt नहीं बोलते हैं, इसको receipt बोला जाता है, receipt. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैं हमेशा खरीदारी करने के बाद रसीद मांगता हूं, तो आप कह सकते हैं I always ask for a receipt after making a purchase. I always ask for a receipt after making a purchase. या अगर आप ये कहना चाहें कि कैशियर ने मेरे खरीदे गए आइटम्स के लिए मुझे रसीद दी, तो आप कह सकते हैं the cashier handed me the receipt for the items I bought. The cashier handed me the receipt for the items I bought. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह महत्वपूर्ण है कि आप उत्पाद को वापस करने की आवश्यकता होने पर रसीद रखें, तो आप कह सकते हैं it's important to keep the receipt in case you need to return the product. It's important to keep the receipt in case you need to return the product.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।